अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel. उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और अच्छे से STUDY कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए वीडियो जो लेके आई हूँ उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आपने मिड टर्म का जो पेपर है वो किस सॉफ्टवेयर में देना है और कैसे देना है, ठीक है, और किस तरह से पेपर आपका अपीयर होगा, ये सब बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो उसके लिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि exam software का डेमो, ठीक है, कि आपके पास पेपर जो है वो किस तरह से अपीयर होगा। उसके लिए पहले आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले यहाँ पे अपनी स्टूडेंट आईडी बीसी जो भी है आपका, ठीक है, जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनकी बीसी टू टेन है, तो आपने यहाँ पे अपनी आईडी लगानी है। बैक चला गया, यहाँ पे अपनी आईडी लगानी है। आईडी लगाने के बाद आपने यहाँ पे पासवर्ड लगाना है। पासवर्ड कौन सा लगाना है, वो जो आपने डेट शीट बनाई है उसके ऊपर आपका पासवर्ड एक लिखा होगा, वो वाला पासवर्ड आपने यहाँ पे लगाना है। देन आपने क्या करना है, आपने लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद इस तरह से आपके पास अपीयर होगा, ठीक है। यहाँ पे आपने क्या करना है, टिक यहाँ पे लगाना है कि आपने इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो रीड कर ली हैं। देन आपने स्टार्ट पेपर करना है, तो आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट पेपर पे किया मैंने तो हमारा पेपर जो है वो स्टार्ट हो गया। तो ये देखिए टोटल क्वेश्चन हमारे पेपर में कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स, और एक मार्क्स का एक एम सी क्यूज़ होता है, ठीक है, और एक एम सी क्यूज़ के लिए एक मिनट होता है। वैसे टोटल टाइम आपका यहाँ पे अपीयर हो रहा होगा, ठीक है, जैसे मिड टर्म का पेपर एक घंटे का होगा, ठीक है, इट्स मीन के वो सिक्सटी मिनट का होगा। तो यहाँ पे आपका टाइम स्टार्ट हो गया होगा, ठीक है। आप और एक एम सी क्यूज़ के लिए आपको जो टाइम रिक्वायर है वो एक मिनट है, बट आप दो मिनट भी लगाना चाहें एक एम सी क्यूज़ पे तो आप लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपने क्या करना है, आप अगर चाहते हैं कि अपना आपका पेपर जो है वो सिक्सटी मिनट में कंप्लीट हो जाए तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको जल्दी से अपने एम सी क्यूज़ सॉल्व करने होंगे, ठीक है, उसी टाइम में जो आपको टाइम दिया गया है। अगर उससे ज़्यादा भी आप लगाते हैं तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। देन आपने क्या करना है, फर्स्ट एम सी क्यूज़ को आपने सॉल्व करना है, ठीक है। अगर आपको ए बी ऑप्शन लग रहा है तो आपने यहाँ से बी ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ से आपने उस आंसर को सेव करना है। तो सेव हो रहा है। सेव होने के बाद अब हमारा क्वेश्चन सेव हो गया, तो ये देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन आ गया, तो आपने यहाँ से नेक्स्ट कर लेना है। जब आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके पास दूसरा एम सी क्यूज़ आ जाएगा, ये देखिए, ठीक है। अगेन आपने इसका आंसर सेलेक्ट करना है, जैसे इसका डी ऑप्शन था, डी डी के डी मैं सेलेक्ट करती हूँ, देन इसको सेव करती हूँ। सेव करने के बाद आपका नेक्स्ट जो है वो ऑप्शन आ जाएगा और आप जब नेक्स्ट करेंगे तो आपके पास थर्ड एम सी क्यूज़ आ जाएगा। ये देखिए नेक्स्ट कर रही हूँ मैं, तो थर्ड वाला आ गया। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको पीछे वाला आंसर जो है वो आपने रॉन्ग सेलेक्ट कर लिया और आप पीछे जाना चाहते हैं तो आप पीछे भी जा सकते हैं, ठीक है। क्विज़ वाला क्विज़ वाला सीन नहीं है कि एक दफ़ा आगे चले गए तो पीछे नहीं जा सकते, ठीक है। इसमें आप पीछे भी जा सकते हैं। ये देखें मैं अगेन टू वाले एम सी क्यूज़ पे जा रही हूँ, वन पे, ठीक है, टू पे, जहाँ पे आप मर्ज़ी जा सकते हैं। देन मैं आपको बता देती हूँ क्वेश्चंस का। इसी तरह से आपने एम सी क्यू सॉल्व करने हैं और हम यहाँ से चले जाते हैं। ये देखिए यहाँ से भी आप जा सकते हैं जिस वाले मर्ज़ी पे, ठीक है। टोटल आपके कितने क्वेश्चन थे ये देखिए नीचे अपीयर हो रहे हैं ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। और आपने कितने सॉल्व कर लिए हैं, दो। जो सॉल्व कर लेंगे यहाँ पे आपको अपीयर हो जाएगा ये क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया। इससे भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रह गया है और आपको, ठीक है, जल्दी से आपने आगे किया नेक्स्ट किया तो दो क्वेश्चन हो गए, ठीक है, और आपको पता नहीं चला तो नीचे भी आपको पता चल जाएगा कि आपका एक क्वेश्चन जो है वो भी सॉल्व नहीं हुआ, तो आप उसको भी सॉल्व करें। देन तमाम एम सी क्यूज़ करने के बाद आपने क्या करना है, आपने इसी तरह से क्वेश्चन, ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, यहाँ पे हमारी स्टेटमेंट आएगी क्वेश्चन की, ठीक है, और शॉर्ट क्वेश्चन है ये दो मार्क्स का और इसके लिए चार मिनट्स रिक्वायर्ड हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ का क्या करना है, यहाँ पे क्वेश्चन स्टेटमेंट लिखी होगी, देन आपने क्लिक here पे करना है। आंसर लिखने के लिए आप क्लिक here करेंगे। क्लिक here करने के बाद यहाँ पे आपके पास, ठीक है, स्पेस, इस तरह से स्पेस आ जाएगी। अब यहाँ पे आपने कैसे लिखना है, आप इस तरह भी लिख सकते हैं कि वर्ड में जाएं और वहाँ पे अपना आंसर पे लिखें, ठीक है। लिस्ट लिखने के बाद आप क्या करें, आप वहाँ से कॉपी करें और पेस्ट करें यहाँ पे लेके। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हैं, आप क्लिक here आपने कर लिया, अब यहाँ पे आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप लिखेंगे तो आपके एम सी क्यूज़ की मिस्टेक हो सकती है, इसलिए बेटर वे ये है कि आप वर्ड में लिखें और वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करें। आपको पता है वहाँ पे जो एम सी क्यूज़ की गल, वो स्पेलिंग्स की जो गलती होती है, ठीक है, उसको अंडरलाइन कर देता है और फिर आपका ऑप्शन भी मिल जाती है उन एम सी क्यूज़ को करेक्ट करने के लिए। तो इसलिए आप वर्ड में लिखें, वहाँ से कॉपी करके देन यहाँ पे पेस्ट करें। लिखने के बाद अगेन आपने क्या करना है, आपने सेव करना है और नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी टू जो था वो मैंने कर लिया, तो ये भी उसने मार्क कर दिया कि ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया है। इसी तरह से तमाम क्वेश्चन करने के बाद आपने क्या करना है, हम लास्ट पे चले जाते हैं, क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स को भी हमने सॉल्व करना है, क्लिक here और देन सेव. तमाम क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद आपने क्या करना है कि आपने यहाँ पे आके click here to finish your exam, आपने फिनिश पे करना है, ठीक है। वो फिनिश करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि अगर आपका टाइम जो है, ये देखिए अभी थर्टी एट सेकेंड्स में टाइम मिनट्स जो हैं वो थर्टी एट मिनट्स मेरे पास हैं, ठीक है। अगर क्या होता है कि आप अपना क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, और आपका टाइम जो है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है, एक मिनट रह जाता है, तो आपने क्या करना है, एक मिनट से पहले आपने सेव कर लेना होता है, ठीक है। अगर आप सेव नहीं करते और क्या होता है कि आप लिख रहे हैं पेपर, ठीक है, और आपको नहीं पता चला कि आपका टाइम ख़त्म हो गया, ठीक है, तो आपने परेशान नहीं होना। क्या होगा कि आपका पेपर जो है वो जो आपने लिख लिया था वो सेव हो जाएगा। फिर भी आपने क्या करना है, एहतियातन आपने साथ साथ सेव करते जाना है पेपर को, जब आपका टाइम जो है वो तीन मिनट से कम रह जाए, ठीक है। और जब आपका टाइम जो है वो ख़त्म हो जाएगा तो आपका पेपर खुद ब खुद फिनिश हो जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप टाइम से पहले फिनिश कर लेते हैं तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे फिनिश पे करना है। फिनिश पे करने के बाद आपके पास इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, कि वार्निंग आ जाएगी कि आपने तमाम क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व कर लिए हैं या नहीं, ठीक है। तो आपने कर लिए हैं, आपने क्या करना है और यहाँ पे करना है I have read it carefully, I still want to finish the test, कि आप अपना पेपर जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं और आप इसको फिनिश करना चाहते हो। उसके बाद आप यहाँ फिनिश पे करेंगे और यहाँ पे ये देखें ओके कर देंगे। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि आपने क्या करना है, आपको पेपर को आपने कैसे सॉल्व करना है। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो अच्छे से नहीं आते, ठीक है, तो आपने क्या करना है, बिकॉज़ इस तरह से नहीं करना कि एम सी क्यूज़ को आप हाफ टाइम जो है वो एम सी क्यूज़ पे लगा दें, नहीं, ठीक है। आपने वो पेपर्स पहले सॉल्व करना है, वो क्वेश्चंस पेपर्स में पहले सॉल्व सॉल्व करने हैं जो आपको अच्छे से आते हैं, ठीक है, और वो क्वेश्चन जो आपको अच्छे से नहीं आते वो आपने लास्ट पे करने हैं, ताकि ये ना हो कि आप जो नहीं आती उनको सोचते रहें, ठीक है, और आपका टाइम जो है वो ख़त्म हो जाए और जो जो क्वेश्चंस आपको आते हैं वो भी आपके अटैम्प्ट ना हो, ठीक है। तो सबसे पहले पेपर में आपने वो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं जो आपको अच्छे से आते हैं और उस पर ताकि आपको उसको अटैम्प्ट कर ले और उस पर थोड़ा सा टाइम लगाएं, ठीक है, कम से कम टाइम लगाएं, और देन जो टाइम आपके पास बच जाए वो आप उन क्वेश्चंस को दें जो आपको अच्छे से नहीं आते। और पेपर में कोई भी क्वेश्चन जो है वो छोड़ के नहीं आना, ठीक है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता तो फिर भी आपने उसको लिखना है, उसके रिलेटेड जो भी बात आपके जहन में आ रही है, ठीक है, कुछ भी जो आपने पढ़ा था बुक में वो आपने ज़रूर लिखना है। कोई भी क्वेश्चन जो है उसको ऐसे ही एम्प्टी छोड़ के नहीं आना, तमाम क्वेश्चन जो है उनको सॉल्व ज़रूर करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।